अब एक फोन घुमाओ घर पर सामान पाओ अब बाजार जाकर ही रासन खरीदने की क्या है जरूरत जब ओईमार्ट है आपके लिए तयार ओईमार्ट के मुवाईल अप या वेप साइट से कड़े बाजार मुल्ली पर खुल कर खरीददारी पाएं ओईमार्ट के मुवाईल अप के सीधे वाटसप से कड़े संपर्क सामान का लिष्ट या फोटो खीच कर भेजे कराएं बुकिंग संपर्क कड़े 83403717877325052437 GS News पर चल रहे है प्रशन उत्तरी प्रतियोकता में आज का सवाल गनतंतर दिवस पर पुर्ष निर्धारीत यात्रा को किसने गोरोना के कारण रद कर दिया है वीडियो को रोक कर अपना जबाब कमिंड बोक्स में जरुटैं धीयान दे वैसे प्रति भागी जिन्होंने दिसंबर मा में प्रतियोकता में भाग लिया था वे अपना इस्क्रीन सोट 97.094.194 पर भेज कर अपना रजिस्टेशन करवा लें रजिस्टेशन के पस्चात आपको बुला कर उपहार प्रदान किया जाएगा साथ ही सब्सक्राइब करें हमारे जीयस नीज चैनल को और बेल आइकन को दमाएं कॉरी मजबूती के साथ कोंग्रेस पार्टी के साथ खड़े हैं के कहा गैस्थ के 21 विधायक से सुना है बहुत आश्चर जैगी भलत सिंग किस हैसियत से बोल रहे हैं मैं विधान मंडल के नेता के हैसियत से बता रहा हूं कोई कांग्रेस पार्टी में एक विविधायक कहीं नहीं जाने वाला है हम लोग इंट्रैक्ट हैं और क्यू जाएंगे भाई हम लोग महागर्वंदन ने इतनी सीड़ जीती है कोई कहीं जाने का मतलब क्या है किस हैसियत से वो बोल रहे हैं मुझे तो मानिया धेक्स महोद है मतलब है जाजी से पूचा यह कौन यह 185 में बार जीते थे और साथा बार पार्टी बदल चुके हैं और इस तरह का बयान दे रहे हैं क्या मतलब है देने का सिर्फ मीडिया में रहने के लिए मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूं पुरे बिहार की जंता को कांग्रेस एक जूट है और कांग्रेस के 19 विधायक एक भी विधायक कहीं जाने वाले नहीं है मैं आपको बताना चाहता है जब मैं नेता विधान मंडल के दल के हैसियत से बोल रहा हूं मेरे बारे मुनको जानकारी कम है कांग्रेस ने जो सम्मान लोगों को देते हैं चाहे जंता के पीछ हो चाहे विधायकों को हो वो कहीं नहीं मिलने वाला है इसलिए वो मेरे बारे में क्या बोलेंगे मेरे बारे मतलब सुर्ज को आप दिया दिखा रहे हो आप हो कौन जो बोल रहे हो क्या आपके पास वह ऐसे ही बोलता है इस पर आप लोगों को ध्यान देने की समधान होटल फुड प्लाजा के सोना ओपन मेरिस गाडन नवगच्छा का सबसे सस्ता और सबसे उत्तम व्यवस्ता के साथ जहां उपलब्द है एसी नने सी कमरे मंडप बूफे काउंटर हाइटी डीजे फ्लोर रोटेशन लाइट के साथ सभी आधोनिक व्यवस्ता आपके आईए आपका इंतजार है होटल फुड प्लाजा के सोना मेरिस गाडन जिरो माइल नवगच्छा भागलपूर संपर्ग सुत्र 96619048177992499821 भागलपूर नव विवाहिता पहुची SSP कारिया ले लगाया नियाय की गोहार एक नव विवाहिता भागलपूर के सीनियर SSP कारिया ले पहुची और नियाय की गोहार लगाई नविवाहिता ब्यूटी द्वारा दिये गए आवेदन में अपने पती पर अपने ही माता पिता और भाई द्वारा जुटा मुकदमा दर्ज कराई जाने और सजोर पुलिस के द्वारा उसे पकड़ कर उसके घरवाले के हवाले कर दिये जाने की बात कही जा रही है उसने आस मातपूर के संदीब कुमार उर्फ संजीब से प्यार करती थी और जब घर वालों को इस बात की जानकारी मिली तो उसने जवरन घर में बंद कर दिया था वो अपने मर्जी से घर से भाग कर 17 दिसंबर को गोनुधा मंदिर में संदीब से साधी कर ली जिसके बाद उसके संदीब की उम्र 22 वर्फ है जानकारी मेरे फैमिली को होते ही मुझे टॉर्चर करने लेगा है मैं डिली मुझे टॉर्चर कर रहे हैं मुझे हमें सा मितलब टॉर्चर दे घर में कायत कर के रखते हैं अब भी मेरे family वाले मेरे सस्राल वाले को टोचर कर रहे हैं मुझे डर है कि मेरे पती के साथ को लोग कुछ गलत ना कर दे इसले मैं उनके लिए कुछ security चाहती हूँ कि मैं उन्ने नहीं कुछ हो मैं बहुत फूँस हूं अपने इस जिंदगी में बट मेरे फैमिली है कि मेरी जिन्दगी तवा करने के पिछे मेरे लगे हुए हैं क्या नहीं है पिटा जिगा जैपरकास्सा कहा गोशा जौर यूको बैंक के सामने जिसा पेशादी किया है वो को नहीं है वो हमारे हज्बन किछनफूर् अंक्षरिया में हमारे सुस्राल है उस्निप खेहातर जैका संधीव कुमार को वह प्रेज मेडिया में है इंडिया नीयुट में तो जिग भागरपुना है या वह गार में दोनों वह सादे कि वहosition के लगिया में तो मैं गुन वो सारे रसम की है। के समीब ट्रक में जोरदा टकर मार दी। हाथसे में कैदी वाहन के चालक समे तीन पुलिस कर्मी बुरी तरह से जक्मी हो गए। खटांगी सुचना मिलते ही अमरपूर थाना पुलीस रशना अस्तल पर पहुंची और कड़ी मसकत के बाद कैदी वाहन में पसे चालक। वो पुलिस कर्मी को निकाल कर इलाज के लिए माया गंज भागलपूर भेजा जहां इलाज के दौरोन कैदी वाहन चालक की जान चली गई वहीं तीन पुलिस कर्मी की हाल अदगम्भीर बताई जा रही है। आप लोग टोटल कितने आदमी थे हैं। आने के करम कितने आदमी थे आप लोग अगंभी रूप से घायल कितने जनुए आप लोग तो सभी हुआ है। आपका परिचर मेरा धर मालती हुआ। ठाना रजाउन हुआ। मेरा नाम गवल पुसर पास्वान हुआ। रजाउन थानों मंचकुदा है। अजी लिकर के मेर दिए अंगे अंगे ररा मंदम में गाई। जमा कि ये जमा किए जमा करने बाटी अंगे पहुआ हुआ हुआ। अब लोग टोटल किदने आदमे थे? चार अदमी थे, तीन सिफाही एक ड्रैबर, और ये घटना कहां पर हुई थे? अपना सम्रुगन चे आगे रामपूर के पास, रामपूर के पास, रगवक कितने बजे? डिल बजे कास पास, आपका सुबना? रविंदर कुमार मुनसी जी राजे स्वावु के लोरे, कलके टीम की वेस्टी जानकरी दोटा है, तो चलो वहां है, तो चलो वहां है, तो इसमें गलावर में शुपिटल में है? पास, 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 आपका अमरपूर है थाना में शुपिजार है, जी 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 घटना के बजे घटा है, एक बजे, इसमें केदी सब देखा किया गारी में, नए, केदी पहुंचा एक लोग लोग, करें, मुञे, पोस, पास, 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 पबजे, अब आपकी सहर नवगचीया की सुफिज़र अहुना में, हांडी में बटन एवं चिकन के विविरन एवं बेहतरिन स्वात के लिए, सुन्दरम का तीसरा ब्रांच आत के लिए तयार है सुन्दरम अहुना मटन नवगच्या, स्टेशन चॉक, राजेंदर कॉलोनी मोर नवगच्या नववर्स 2021 पर अहुना मटन एवन चिकन की खड़ी दारी पर भारी छूट पाने के लिए जरूर पधारे संपर के सुत्र 8603493747 खानी में चाहिए टेश्ट तो सुन्दरम है बे नवगच्या के दरजनों ओटो चालग भीपूर विधायक से मिलकर बताए अपना परिशान भागलपूर में जाम से निजात दिलाने के लिए कमिश्णर ने कुछ दीनों पुर्व कड़ा फैसला सुनाया था कमिश्णर ने नवगच्या के और से आने वाली ओटो को बरारी तक ही रोके जाने की बात कही थी इसके बाद से नवगच्या और मंडल छेतर में तमाम ओटो चालक परिशान है इसी कड़ी में नवगच्या के दरजनों ओटो चालक वीपूर विधायक इंजिनियर सेलेंड से मिलकर अपनी परिशानी को बताया वह इसके बाद इंजिनियर सेलेंड ने ओटो चालक को सौसन दिया है कि वे डियम और कमिसनर से इस बावत बात करेंगे उन्होंने कहा कि ओटो को तिलकामा जी इस्तित पुरानी बस सिटेंट तक प्रवेश करने दिया जाए नहीं तो ऐसे में ओटो चालक अपने परिवार परिए बालबच्चे है कि का खाएंगे उसके तुमस्या उत्पण हो जाए कि तिलकाम जाए इसी समस्चा लेकर हम विधायी के पास आया है चाहत हम लोग चलाता है हम लोग चयाग खरीक से लिग नगच्या खरीक के हम लोग लोग है पावन जाए नहीं सारे ओटो वाले ज लिगा मश्या है कि अभी जो जो इनके माधम से पता चला है इनको जीरो माईल में रुका जाएगा लेकिन जो वहां पर यातरी आते हैं वो चाहते हैं कि हम हुस्पिटल से कम से कम मजदी का जाए तो सरकार का यहां की अधिकारी को यह नॉलेज है कि यह मेरा सज़क जाम हो तो इन लोग को तो किस्त भी नहीं पूरेगा, इसलिए हम चाहते हैं, कि इलका जो है, रूट चार्ट छेंग ठड़ा करके, तिलका माजीब बॉस सेस्टेम जो सरकारी वहां तक आजे, काफी जगा भी है वहां, यहम कमिशनर सहाब से और डीम सहाब से बात करेंगा। हम लोग आए हैं, हम लोग को पेपर के मादियम से चानकारी हुआ साए, कि 15 तारिक से सहर के अंदर परवेश नहीं किया जाएगा। हमारी समस्या यह है कि तिलकामाजी में हम लोग को आने दिया जाए, राकेश सिंग है। नवगच्या स्पी ने अपने पहले अपराद गोस्टी में दिया आवशक निर्देश कहा, थाना आने वाले फरियादियों से हो, इजज़त से पेस आए पुलिस करमी। नवगच्या के नए एसपी सुसान सिंग सरोज ने अपने पहले अपराद गोस्टी में थाना द्यक्षों को असपष्ट निर्देश देते वे कहा कि पुलिस पबली के बीच बहतर समन्यवय के कई फाइदे होते हैं, इसलिए हमेसा पबली के साथ दोस्ताना वे भारक आपके पास आता है आप उसे एक सब्ताक अंदर जांच कर लें जो भी बात सामने आए उसे वादी और प्रतिवादी दोनों को उपलवद कराएं ताकि दोनों यद देखकर संतुष्ट हो जाए कि पुलिस ने किस प्रकार जांच किया है। ना मुझे ना इस्पी साथ को अब लिया है। इसमें भी एक टीम बनाई गई है। पेस आप देखने सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें। मैक्समाम गिरवतारियां हो और विधी विवस्था या भूमी विवात का हो चाहिए उसकी चर्चा होने क्या है। और अभी हमनों टार्गेट भी दिया है। जो कुछ अपरादी है, जो मुख अपरादी है इस जिले के। सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें। जो भी पॉब्लिक पीटिशन मिलता है उसको प्रयोटी पे एक अपकार में जाच करतें। सब्सक्राइब करें। जो सब्सक्राइब करें। परादी है, जो जेल में है। जो सजाद जाने के लिए इस पीटेव भी चलाएब। यह वाट वोने क्या पाद पूस्ट था थाना परवारी के चेत्र में अधि उनके थाना चेत्र में पुलिस मुख्याले से यानि जिला मुख्याले से रेड पीम करने जाती है बारमद हुआ कर लेती है यह मानें कि थाना परवारी सही तरके से काम नहीं कर रहे हैं इसे घंबिर्टा से ली जाएगा अधा वह लोकल इंपूट जो भी है चुकदार कपहदार के सयोग से आसुचमा एकठा करें और अपने छेत्र में किसी प्रस्ति में सराव का वह विक्री हो चाहिए पड़िवार अधानाओं को नया नंबर दिया गया है यहां पर कि यह तावर खाम नहीं करता है लेंड लाइन की बीटेल को से दिया गया है ताकि आम लोगों को बात कर भी करनी होगी मैं आप लोग माध्याम से लिष्ट दे दूँगा ताकि आम जन इसका पचार पसार को सम्भ्यवस्था, मीच मुर्गा, मचली अंडा सहित, साधा भूजन रोटी, चावल, पनीर, तड़का, दही, कोल्ड रिंग, थंड़ा इत्यादी उपलब्ध हैं, होम डिलिवरी के लिए अभी कॉल करें, 993462095, मटन स्पेचलिस्ट नवगच्या का कोमल होटेल नवगच्या, गोपालपूर और भीपूर विधायक के बीच बातचीत का ओडियो हुआ वाइरल, विधायक के फिर बिगड़े बोल, कहा, भुमिहार अरूबनिया का हमा सहिती दवय, हमेशा अपने बड़ बोले पन के कारण चर्चा में रहने वाले गोपालपूर विधान पुर ना आने की और गोपालपूर के भाजपायों की पेरवी ना करने की बात कर रहे हैं, ओडियो में गोपाल मंडल ने जमकर अभधर भासा का प्रियोग किया है और गोपालपूर भाजपा के कई नेताओं के विरुद गाली गलोज भी किया है दोनों की बातचीत से, यह साप असपस्ट हुआ है कि गोपालपुर के विधायक गोपाल मंडल को इस बात की नाराजगी थी कि पिछले दिनों नोगच्या के भाजपा कारियाले में आयोजित इंजिनियर कुमार सेलेंडर के अविनन्दन समारों में नोगच्या ग्रामिन भाजपा के पुर्फ प्रकंड अध्यक्चोर गोपालपुर से राजपा के प्रत्यासी रहे संजीव कुमार उर्फ जाबो क्यों पस्तित था हलांकि भीपुर विधायक ने इस पर अपनी सफाई दी लेकिन गोपाल मंडल यहीं नहीं रुके उन्होंने गोपालपुर भाजपा के पुर्फ प्रत्यासी रहे पुर्फ सांसर अनिल कुमार यादव भाजपा के वरिष्ट नेता वसाइत पुनिवासी गुलावी सिंग वीजे कुमार सिंग के विरुद चुनाओं में विरोधी प्रत्यासी का प्रचार करने का रुप लगाते वहीं बताते चलें कि गोपाल मंडल और इंजिनियर सेलेंड के बीच बाचित अंगी का भासा में है मुझे असर्ट बलगता है जब अपने दल के नगचिया भाजपा जिला के अध्यक्ष वो बैठ कर उनके आवास पर सामने में ये बात उन्होंने उन्से बुलवाया है यह प्रमान है मेरे पास बिनोध मंदल जी का जिलाध्यक जी का प्रमान है कि वो यह इस तरह की बात उनके सामने में बैठ के चुकि चुनाव के समय क्या हुआ कि बिनोध मंदल जी भाजपा के सारे कार्ज करता को बिनोध गोपाल मंदल जी को यह कहके कि यह लोग सपोर्ट करने करएं सबको हटा दिया और एक झात्र जो है गोपए बिनोध मंदल जी को पाल जी से सठ़ के भाजपा कारजाले में जदियू करजाले का ओफिस खोल दिया और वहां से सब सिस्टम मोड़ अपना हाथ में ले लिया चुनाव के पहले पूरा मेरा बिरोध किये थे बिनोद मंडल जी सक्सेस नहीं हुए हम चुनाव जीत गए और जिसके वज़ा से वो अब गोपाल मंडल जी के फेट फुली भाजपा जिलाद ध्यक्ष हो गए तो वो चाह रहें कि अब हम तो इंजिनियर साब से कोई बात नहीं कर पाएंगे तो क्यों ने गोपाल मंडल जी से हम इनको धौस दिलबाद है अब सोचिए मेरा अपना कर जाला है भाजपा का और खुद जिलाद ध्यक्ष बैटके कहवा रहें कि उनको कहिए यहां नहीं आवें बीपूर की राजनीती करें हमको राजनीत तो भी बीपूर की करनी है लेकिन संगठ जिला तो मेरा नगचिया है तो हम तो प्रदेश हमको बोलती है कि आप गोध लिजिए अपने बगल के विधान सभा को वहां के कर्ज करताओं का संबान कीजिए आप ऐसे में कैसे हम लोग अपने जिला ध्यक्ष पर विश्वास करें अब गोपाल जी पर हमको बहुत आश् कि बोलते बोलते बोल दिये कि हम तो चाह रहे थे, पवण चोधरी जबकि मिसरा बोलना चाहिये उनको कि हम तो चाह रहे थे गोपालपूर के विधायक पर फोन्टे फाइरल होने के बाद एक खास जाती समूपर आपत्ती जनक चिपन्नी के विरूद में राष्टिया जनजन पार्टी के प्रतियासी रहे। मनु गांधी प्रकंड अध्यक्ष इंद्रजीत राय पंचायत अध्यक्ष सुजीत कस्यप लिपी सिंग गौतम सिंग सारफ सिंग बिपुल सिंग बंबं सिंग आदी अनिभी मोजूद थे। मुझा बंद करो। मुझा चरंद तक उन्होंने नहीं देखा है। और उस बैक्ति को मौक के लगा कर बहन को गाली दे रहे हैं। लोगतंद्र में या खुबशूर्ती नहीं है किसी भी विधायक के लिए किसी जाती को का बोट लेकर या किसी जाती भी से उसको गाली देकर अपने आपको आगे लाए। अगर आपको जीत कराने के खुसी थी जिस जाती के बोटों के बदौलत आप बिधायक बने हैं। क्या आपने उस जातिक के लोगों के लिए जीत कराने के बाद क्या किया सिर्फ नर्तकी करने का कम किया है लोंडा नौच आपने कभी उनके बारे में सोचा है जिस पर आप बोट राजनितिक कर रहे हैं सिर्फ यही भुम्याराओं को ब्राह्मनाओं को याद्माओं को गाली च्श्बश्व मारने के लिए नियता बने हैं उनको डांस दिखा क्छुछ करने के लिए निता बने है विकास के मुद्शे कर आपको बोड़ दिलवाया, आपके लिए राधी ने एक कर मेहनत किया, और आज गाली सुन रहे हैं, तो हम तो उनके चलते गाली सुन रहे हैं, हम तो अपने बुजरगों के चलते गाली सुन रहे हैं, जिनों ने आर के राना से, के डर से आपको नेता मोना, आपके चलते आ और के राना से हमारी भगावत थी, ऐसा नहीं कि हमारा कोई प्रस्णली जाती दुस्मनी था आर के राना से, या राजत के लोगों से, राजत के नेताओं से, लालू जी ने हमारा क्या बुरा किया है, कभी कोई बुरा नहीं किया है, गोपाल पुर में तो सिर्फ राजनिती ह अन्य था पूरे बिहार के लिए एक मैसेच जाएगा कि आपकी सरकार में ऐसे भी बिधायक हैं जो बार बार लोगों को गाली गलोज करते हैं गुंडागर्दी करते हैं और आप उसी की बदोलत अपने सरकार को मजबुत करने में लगे हुए हैं मैं आगरख करूँगा सरकार से सेंट्रल गौब्मेंट से भी मैं आगरख करूँगा कि वो ऐसा दवा बनावा बिहार सरकार पर कि ऐसे विधायकों को निलम्बित किया जाए गुहान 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 नवगश्या में पहली बार आधुनिक तक्निक से बना एक खोव सोरत कॉफिस ओप एवं रेस्टोरेंट गुहान कौसाला रोड पोखर के सामने नवगश्या वेज एवं ननवेज दोनों उपलब्द है ग्रेंड ओपनिंग एक जनवरी 2021 से आपके सेवा में आईए आपका स्वागत है भाजपा नेताओं ने किया प्रेस कॉनफरेंस विधायक के साथ साथ भाजपा जिलाध्यक्ष को भी लिया निसाने पर बुदवार को नोगचिया के कचहरी में भाजपा नेताओं के एक दलने रगरा के पुर प्रकंड अध्यक्ष मुक्तिनाथ सिंग के नेतुरित में एक प्रेस वारता कर विपूर और गोपालपूर के विधायके बीच वई बादचीत के ओडियो टेप पर अपनी प्रतिकरिया दी पुरुसांसाद अनिल कुमार यादब ने कहा कि जिस जाती वर को गोपालपूर विधायक गाली देन हैं उसी जाती वर गे उन्हें विधायक बनने का काम क्या हैं उन्होंने कहा कि वे पुरे मामले से प्रदेश नेत्रित को अबदगत कराईएं भाजपा के जिला उपाध्यक्ष अजीत कुमार सी ने कहा कि वे गोपालपूर विधायक के वेक्तव की निंदा करते हैं उन्होंने कहा कि जिलाध्यक्ष नहीं उक्साकर विधायक से इस तर से आता हूं हमारे बूत पर वो जाके देख ले कि सबसे जादा बोट किसको आया है और उस बूत लिस्ट में सबसे जादा बोटर को 23,000 बोट से चुनाओ जीते हैं यहां के विधायक जब तक बीजेपी का बोट उनको नहीं मिला तो कैसे जीत गए 23,000 बोटों से चुनाओ और क्या भीजेपी मतलब सिर्फ बिनोध मंडल जी हैं और उसी बिनोध मंडल जी ने बिहपुर हराने के लिए समूचा कला लगा दिया था जिसके प्रमान हमारे कई भाई है वहां मैं ऐसे जो बयान आया है उसकी निंदा करता हो साथ ही भाजपा के जिला ध्यक्ष की घोर निंदा करता हो कि इनके बहकाबे में इस तरह का काम लगातार करवाया जा रहा है और जिस भाजपा कारियाले पर जो गफालपुर बिदहन सभा में आता है उस पर यहां के भाजपा के बरतमान विधायक इंजीनियर सेलेंदर को आने से मना करने की बात कही जाती है मैं इस सब्द का खंडन करता हूँ जिला उपाद धेक्ष के नाते कि वो कारियाल है पूरे नोगचिया सांगठनिक जिले के एक-एक कारिकरता का है वो किसी की जागीर नहीं है ये ख्याल रखे कोई भी इस तरह का बयान देने वाले व्यक्ति जिस तरह का बयान आ रहा है इस तरह से किसी भी व्यक्ति के जानमाल पे खतरा हो सकता है इसलिए मैं भाजपा जिला उपाध्यक्ष तमाम भाजपाईयों के लिए सरकार से सुरक्षा की मांग कर रहा हूं तो उनको सुरक्षा मुहिया कर रहा है अध्यक्ष के सहभागिता से पार्टी भाजपा जिला ध्यक्ष बिनोद मंडल के सहभागिता से यहां के प्रतिनिधी के द्वारा दिये गए बयान से अब हम लोग भया क्रांत हो चुके हैं अब डर सा लगता कि कभी भी किनी के साथ किसी भी तरह की बारदात हो सकती है मैं भाजपा प्रदेश अध्यक्ष श्री संजय जैसवाल जी से और प्रदेश संगठन से ये मांग करता हूँ कि ऐसे जिला अध्यक्ष को जिसने पार्टी को हराने का काम किया और अपने ही कारेकरताओं का सर जुकाने का काम किया है नीचे दिखवाने का काम किया है इन पे अभिलम्ब अनुसासनात्मक कारवाई करें तीन बार वो जिता भारतिये जनता पार्टी के सहजोग से और ये बार जिता है आरजेटी के सहजोग से अगर उसको दम है तो वो अकेले चुना लड़ करके देख ले अकेले वो चुना लड़ा है जिसमें 15,000 या कुछ भोटाया है अगर उसको सकती है तो कहे अपने निताकों का हम जद्यू से अलग हो करके जद्यू के साथ ही अकेले चुना लड़े तब हम समझेंगे कहां के बा लेकिन उन्होंने मेरी मां को गाली दिया जो इस ब्लोग के प्रथम प्रमुख रमचंदर वावु के पतनी को गाली दिया जिसका उन्होंने उनका चरन तक नहीं टेखा होगा वह स्वर्गवासी हो गए और गुपाल मंगल जी से बहुत नम्र निवेदन है उन्होंने जो किय बहुत अच्छा किया मैं उनको तहें दिल से सुक्रियादा करना चाहता हूं कि यह हमें अपना सच्चा सिपाही बनके उनका मदद किया रह गई बात हमारे नितीज जी सुसासन बाबु है मैं उन्हां तक मैसेज देना चाहता हूं आपके विधायक जी कह रहे हैं कि मैंने 90 पे पेटी दारू मैं चिवनी वाला भट्टे से मुक्त करवा दिया उनके उपर करवाई होनी चाहिए कि ने होनी चाहिए मैं प्रसासन को भी कहना चाहता हूं और रह गया बात जाववाव आर जे जे पीशे वो हमारे प्रखंड अध्यक्षते हमारे करकुतूम लगते हैं क्या मैं वो भी छोड़ दो जरूर जाता हूं आता हूं दूसरी बात है लेकिन आप बोट का ये कुठा हैं अगर भी रायक जी को अगर हमारे मुख्यमंत्री को है या हमारे प्रदे सद्यक्ष भाट्षपा को लगता है कि इनका बिरोज किया है सबर्नों ने तो हर एक जग मैं जमीन पर चड़ा दूंगा ये क्या लेंगूंग अभी अभी करिमजर को करता यह भी जिंदा खले जादश जिंदा है फटल जादश मैं चड़ा सब्शटाब आप क्या है उनका क्या है कुँक्रा जाता हूं बत्यासी हूं fixing तो हमको टार्गेट क्यों बनाया गया है मै और also if I'll start that Amati करते हैं करते रहेंगे पिद्धाई जी को गोली मर बाणा है मेरे जमीन पsilवा देना है हम तयार हैं जहां कहेंगे जो कहेंगे हम तयार हैं है हमारे जिला जक्ष विनुद मंदल जी फुद वहां थे और जद्यू विधायक और बिज़ेपी का विधायक दूनों में बाचित हो रही है जब यह ओमर्याजित रहासा बोल रहा था हमारे जिला जक्ष को उस पर बोलना चाहिए कि नहीं अच्छी बात नहीं है तो इससे दो अस्पर्ष्ट होता है कि जिला जक्ष यह सब करवार है हम कार्ज करताओं को जो चिन्नी भिन्न करने का काम कर रहे हैं यह पीजेपी का निश्कासित थे फिर भी इनको जिला जक्ष बनाया गया और यह बना बनाये घर संगठन को सिर्फी शुरू से उजारने का कम करने लगे जब मंदल अध्यक्ष का चुना हो रहा था तो कहीं क्या कहूं मैं रंगडा का बात कहता हूं और त्यार किया गया तो वहां का भी संगठन बिख्रा हुआ अच्छी बात है वहां नए कार्च करता के रूप में अध्यक्ष बने मैं उसमें बहुत बढ़ाई दिया उसमें भी तुकि एक कार्च करता बरने का काम होगा तो संगठन में जितना जोर सके जोरना चाहिए लेकिन ये सब दिन भाजपा के बिरोध काम किया और जिस समय इन्हों ने जोईन किया उस समय इंजिनियर साहब का ही बरहत था अनिलवावू थे शुरू में जब भाजपा कर्याले का जमीन खरीदा गया उसमें भी कमिशन वाजी किये और इस बात को हमने कई बलिश्ट कार्च करता को भी कहें कि इस जगह 7 लाख रुपिया कठा मात्र जमीन मिलता है और 12 लाख किया सारे 12 लाख रुपिया में दिया गया पार्टी को तो कितने अच्छे यी बीजेपी का भक्त हैं यह हमारे परदेश नेत्री समझे आज क्या परिणाम है जिला जग्ष के चलते हमको लगता है इसारभी आ रहा तो कर्च करता जिस समय खोज करके लाते थे फ आपके सहर नोगच्छिया में काना स्विट्स एवं रेस्टोरेंट हमारे यहां स्वादेश्ट मिठाई जैसे काजो पान, काजो फ्रोट, काजो कतली, मोती पाक के अलावे एक से बढ़कर एक लजेज मिठाईयां उपलब्ध हैं सुगर फ्री मिठाई के लिए संपर्क ज पेड़ से गिरे गड़ूर के बच्चे को इलाज के लिए भेजा सुंदर्वन, धुलवज्या, बीते मुंगलवार की सुवा बगडी टोला कदवा में रमेस मंडल के कदम पेड़ पर उन्ने के प्रियास कर रहे गड़ूर का बच्चा गिर कर घायल हो गया, जिसकी सूचन मिलते ही तुरन डॉक्टर राजीव कुमा ने गड़ूर को उठा कर डॉक्टर नगीना राय के पास लाया, उसके बाद गड़ूर का प्रात्विंक उप्चार कर बेहतर इलाज के लिए उसे सुंदर्वन भागलपूर भेज दिया गया सुंदर्वन अहुना मटन विहार का सोप्रसिद एवं पूर्ली चमपारन का नॉनवीश्टेस्ट अब आपके सहर नवगच्या की सुंदर्वन अहुना मटन मेक, हांडी मटन एवं चिकन के विविविन एवं बेहतरीन स्वाद के लिए सुंदर्वन का तीसरा ब्रांच आ अब एक फोन घुमाओ घर पर सामान पाओ अब बाजार जाकर ही रासंग खरीदने की क्या है जरूरत जब ओईमार्ट है आपके लिए तयार अब आपके सहर नोगच्या में कानहा स्विट्स एवं रास्टोरेंट हमारे इहां स्वादेश्ट मिठाई जैसे काजु पान, काजु फ्रोट, काजु कतली, मोती पाक के अलावे एक से बढ़कर एक लजीज मिठाईयां उपलब्ध है सुगर फ्री मिठाई के लिए संपर्क जरूर करें ताथ ही पनीर डोसा, पनीर पीजा के लिए जरूर पधारें काना स्विट्स प्रोफेसर कॉलोनी नवगच्या, संपर्क करें 9060127642, 9308708313 गुहान, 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 नवगच्या में पहली बार आधुनी तक्निक से बना एक खोफ सोरत कॉफी सॉप एवं रेस्टोरेंट दुहान, कौसाला रोट पोखर के सामने नवगच्या, वेज एवं नान्वेस्ट दोनों उपलब्ध हैं, ग्रैंड ओपनिंग, एक जनवरी 2021 से आपकी सेवा में, आईए आपका स्वागत हैं नवगच्या का एक मात्र ऐसा स्थान जहां साधी विवाह मनाने का है समकूर्ण समधान होटल फुड प्लाजा के सोना ओपन मेरिस गाडन, नवगच्या का सबसे सस्ता और सबसे उत्तम व्यवस्ता के साथ जहां उपलब्द हैं, एसी नने सी कमरे, मंडप, बूफे काउंटर, हाइटी, डीजे फ्लोर, रोटेशन लाइट के साथ सभी आदोनिक विवस्ता आपके लिए आईए आपका इंतजार है होटल, फुड प्लाजा के सोना मेरेस गाडन, जिरो माइल, नवगच्या भागनपूर, संपर्क सुत्र 9661904817, 7992499821 संपर्क करें, रनवीर कुमार छा, 8051550121, एके जह, 9472833513